दोस्तों, इसको कहते हैं कूलिंग टावर। इसका मुख्य उपयोग थर्मल powerplant और न्यूक्लियर powerplant में किया जाता है। इसकी ऊंचाई 200 मीटर तक हो सकती है। वहीं इसका जो व्यास है, इसका जो डायमीटर है, वो 100 मीटर तक हो सकता है। अंदर से आप इसको देखेंगे तो ये खाली ढांचा होता है, एक विशाल ढांचा है। जब इसके अंदर आप जाएंगे तो इसके अंदर कुछ भी बना हुआ नहीं होता। अब इसके यूज़ की बात करें कि इसको यूज़ क्यों किया जाता है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा, बिजली बनाने के दौरान जो पानी बचता है, बाद में जो गर्म पानी बचता है और जो भाप बचती है, जो स्टीम बचती है, उसको इसमें लाकर ठंडा करके साधारण पानी में परिवर्तित करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इस एक कूलिंग टावर को बनाने में करोड़ों रुपए का खर्च आता है। तो दोस्तों, क्या ये जानकारी इससे पहले आपको थी?